Class 10 का बहुत फेमस question, समीकरण युग्मों को रैखिक समीकरण युग्मों में बदलकर हल करना। तो यहाँ पे ये आपका video पार्ट थ्री है। अन्य जितने भी video है सबकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से विजिट करके आराम से देख लें। पहली बात यहाँ पर आपको यह आनी चाहिए, रैखिक समीकरण किसे कहते हैं। तो दोस्तों कोई भी इक्वेशन जो a x plus b y plus c equal to zero के फॉर्म का है वो आपका रैखिक समीकरण कहलाता है। तो इनको ध्यान से देखो, यहाँ पे तो वन बाई एक्स आ रहा है, वन बाई वाई आ रहा है, वन बाई एक्स आ रहा है, वन बाई वाई आ रहा है, यानी ये रैखिक समीकरण नहीं है। तो इसके लिए हम क्या काम करते हैं, एक छोटा सा काम करते हैं। यहाँ पे हमने माना जो वन बाई एक्स है इसको मैंने एक नया वेरिएबल पी मान लिया, वन बाई वाई को नया वेरिएबल क्यू मान लिया। तो हम लिखेंगे समीकरण, देखो कहाँ से, एक व दो से, या का मान समीकरण एक व दो में रखने पर, कुछ भी लिख सकते हैं, आपकी जो मर्जी है वो लिखिए, ठीक है। लैंग्वेज परफेक्ट और करेक्ट होनी चाहिए, ठीक है। अब देखो वन बाई एक्स को हमने यहाँ पे क्या माना है दोस्तों, पी माना है। वन बाई वाई को हमने क्या माना है, क्यू माना है, और इक्वल टू में कितना है, टू चल रहा है। इसमें एक और बात मैं आपको बताना चाहूँगा, यहाँ पे x और y तो आपके क्या है, चार है, जबकि a b c ये अक्षर है, यानी यहाँ पे चाहे आप वन बाई टू लो, वन बाई फोर लो या फाइव लो, माइनस सिक्स लो, इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन चर क्या होने चाहिए, इस फॉर्म में ही होने चाहिए। ओके, तो यहाँ पे यह देख के घबराना नहीं कि वन बाई टू आ गया, वन बाई थ्री आ गया, नहीं, आपको केवल किससे मतलब है, वेरिएबल से मतलब है। ओके, और ये रियल नंबर होने चाहिए। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, वन बाई एक्स को हमने पी माना है, वन बाई वाई को हमने क्यू माना है, इक्वल टू में कितना है देखो, इसको इक्वेशन तीन दे देना, इसको इक्वेशन चार देना है। अब मुझे क्या करना है, ध्यान से देखना है, इसको एक बार x के रूप में इमेजिन करो, q को y के रूप में इमेजिन करो, तो एकदम एग्जैक्ट क्या ये इसके जैसा नहीं है। टू को इस तरफ ले आओ, ठीक है, इमेजिन में। हाँ, आप कहेंगे कि एकदम एग्जैक्ट इसके जैसा ही है, यानी ये तीन और चार क्या है ये भी देख लो, आपके रैखिक समीकरण है। तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा हमें तीन व चार समीकरण रैखिक समीकरण है।
ठीक है, रैखिक समीकरण युग्म है। देखो एक साथ होती तो उनको क्या कहते हैं, युग्म कहते हैं। अब ये रैखिक समीकरण युग्म क्यों है, इसका भी हमें एक छोटा सा कारण देना पड़ेगा। कारण देते हैं, क्योंकि ये a x plus b y plus c equal to zero के रूप की है। देखो मैंने पहले आपको ये क्यों बताया, ताकि यहाँ आपको समझने में दिक्कत ना आए। अब मुझे सोल्व करना है। देखो रैखिक समीकरण को सोल्व करने के हमारे पास कितनी विधि, तीन विधि, विलोपन विधि, प्रतिस्थापन विधि और वज्र गुणन विधि। आपको जो अच्छा लगे उसको काम में ले लीजिएगा। तो यहाँ पर मुझे जो है वज्र जो गुणन विधि वो अच्छा लग रही है, ठीक है। ऐसा ज़्यादा कैलकुलेशन वाला लग रहा हो ना, उसमें वज्र गुणन लगा देना चाहिए। उसमें क्या करते हैं, वज्र गुणन में हम सबको एक साइड लाते हैं। तो ये जो टू है बराबर के इस साइड लाएंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस का है तो माइनस का हो जाएगा। ध्यान रखें साइड चेंज करने पर चिन्ह बदलते हैं। सिमिलरली यहाँ पे वन थ्री बाई सिक्स को इस तरफ लाएंगे तो माइनस का हो जाएगा। अब यहाँ पे वज्र गुणन विधि से, ओके नाम लिख देना चाहिए, वज्र गुणन विधि से क्या हो रहा है, P को लेंगे हम इक्वल टू Q को लेंगे इक्वल टू वन को लेंगे। देखिए वज्र गुणन विधि के हमारे स्पेशल video आ चुके हैं, कम से कम सात आठ आठ video है, सात आठ question मैंने सोल्व किए हुए हैं, सबकी लिंक नीचे पड़े उन्हें जाकर देख ली। यहाँ पे मैं आपको डायरेक्ट है जो बताऊंगा कि यहाँ पे ऐसा ऐसा मैं कर रहा हूँ। P को लिया है तो उस समय P के जो पद है उनको भूल जाना है। यहाँ पे जो Q का कोफिशिएंट है, गुणांक है, इसको यहाँ पे इसके साथ क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। तो ये कितना बन जाएगा दोस्तों, देखो आपका तेरह by six multiply one by three, और ये किसका है, माइनस का है तो माइनस आएगा। यहाँ पे थ्री इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो अट्ठारह आ गया, और फिर माइनस इनका क्रॉस मल्टीप्लाई आपको करना होता है। तो ये कितना बन जाएगा, देखो कितना है, two multiply one by two minus one बन जाएगा, और ये माइनस हो रहा है तो माइनस और माइनस क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। ठीक है, अब हम किसके पास आ गए, क्यू के पास आ गए। तो इस समय इसको हटाएंगे, हम ऐसा करेंगे। देखो पहले हमने शुरुआत कहाँ से करनी होती है, ऊपर से ऐसे करनी होती है। तो यहाँ पे अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो अब आगे बढ़ते समय कौन आया रास्ते में, ये आया, या ऐसे समझो P के बाद जस्ट है उसको लिया, जब Q को ले रहे हैं तो इसके बाद जस्ट है, उससे अपनी शुरुआत करनी। तो यहाँ से ऐसे तीर आएगा, कहाँ पे आएगा, P के पास आएगा, क्योंकि Q को ले रहे हैं तो इसको तो हमें भूल जाना है, जिस समय जिसकी बात की जा रही है उसको भूलना है। जैसे P की बात की तो हमने P को भूला, Q की बात कर रहे हैं तो Q को भूलना है। ओके, तो ये कितना बन जाएगा दोस्तों आपका माइनस टू बाई थ्री बन जाएगा, और माइनस देखो पहले ऊपर से तीर मारा फिर नीचे से, तो अब यहाँ ऊपर से तीर मारा नीचे से तीर मारेंगे, ठीक है, ऐसे समझो। तो ये कितना आएगा, माइनस तेरह बाई बारह आएगा, और ये फिर माइनस हो रहा है तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। ओके, अब देखो मैं किसके पास आ गया, कांस्टेंट के पास आ गया। तो इस समय इसको हम भूल जाएंगे, वापस घूम के कहाँ आएंगे, यहाँ से तीर मारेंगे, ठीक है, ऐसे। ये कितना, one by multiply one by one by two multiply one by two one by four हो गया। फिर माइनस इनका मल्टीप्लाई करना होता है, ये हो गया माइनस वन बाई नाइन। अब देखो जो ये कैलकुलेशन मेरे पास आई है इसको मुझे हल करना है, तो इसको हमें जो यहाँ पर हल करते हैं, ठीक है। LCM लेंगे तो अट्ठारह आएगा, ये यहाँ चला जाएगा, माइनस तेरह प्लस अट्ठारह कितना, पाँच बट्टे अट्ठारह आ गया। यहाँ पे आपका LCM क्या आएगा, बारह आएगा, ठीक है। तीन का बारह में भाग देंगे चार बार, चार का ऊपर गुणा होगा आठ, माइनस आठ प्लस तेरह कितना आ जाएगा दोस्तों आपके पास, प्लस का पाँच आ जाएगा। और बराबर में क्या चल रहा है ध्यान से देखो, LCM क्या आएगा, इन दोनों का मल्टीप्लाई यानी छत्तीस, तो नौ यहाँ आएगा, ये यहाँ जाएगा, तो नौ माइनस चार कितना आ गया, पाँच आ गया, ठीक है। LCM के भी हमारे स्पेशल video आए हुए हैं, उन्हें जाकर देख लो। अब क्या करना होता है, फर्स्ट एंड लास्ट को इक्वल टू करना होता है। पी बाई पाँच बट्टे अट्ठारह इक्वल टू पाँच बट्टे छत्तीस। तो देखो इसमें यहाँ पे होगा क्या, इनका त्रिक मल्टीप्लाई होगा, तो ये आपका यहाँ पे इसके नीचे भाग में है तो इसके यहाँ पर साथ में मल्टीप्लाई में आ जाएगा। ओके, समझे क्या, तो ये पाँच बट्टे अट्ठारह, यहाँ नीचे देखो इसको ऐसे एक मान के चलो, किसमें है, भाग में, तो यहाँ मल्टीप्लाई में आ गया। यहाँ पे साथ में कौन बैठा है, वन बाई, ये इसको भूलना नहीं, यहाँ पे गलती होती है, one by five by thirty six, thirty six है। ओके, तो यहाँ जो डिवाइड के डिवाइड में होता है वो आपका ऊपर आ जाता है। फाइव से फाइव कैंसिल हो गया, कितना, पी बराबर टू आ गया। ठीक इसी प्रकार से हमें क्या करना है, सेकंड और लास्ट को भी इक्वल टू करना है। तो यहाँ से क्यू बराबर क्या आएगा, देखो ये यहाँ पे किसमें डिवाइड में, इसको यहाँ भेजेंगे तो मल्टीप्लाई में आ जाएगा, साथ में देखो छत्तीस नीचे डिवाइड के डिवाइड में तो ऊपर आ जाएगा, पाँच से पाँच कैंसिल हो गया, और ये कितनी बार कैंसिल आउट होता है दोस्तों आपका, तीन बार कैंसिल आउट होता है। तो अब आपके पास P बराबर कितना, टू आ गया, Q बराबर कितना आ गया, थ्री आ गया। अब आपको लास्ट में क्या करना है, अपने रिजल्ट पे पहुंचना है। रिजल्ट आपको क्या चाहिए, x और y की वैल्यू चाहिए। रिजल्ट में क्या चाहिए, x और y की वैल्यू चाहिए। तो यहाँ पे लास्ट में लिखेंगे अंत है one by x equal to, देखो p का मान कितना है, टू है, तो x बराबर कितना आ गया, तिरेक मल्टीप्लाई, ये यहाँ जाएगा उसी समय ये यहाँ आ जाएगा, वन बाई वाई, यहाँ पे इसका मान कितना है तीन, तो y बराबर कितना आ गया वन बाई थ्री। ये आपके क्या है, समीकरण के हल है, समीकरण के हल है, समीकरण युग्म के हल है। ओके, समझ आया है तो नीचे कमेंट में लिखें आ, इसके बारे में कुछ जो आपको इसमें अच्छा चीज़ लगा है। ठीक है, x का मान आया है वन बाई टू, ठीक है, y का मान वन बाई थ्री, answer सही। ओके, चैनल को सब्सक्राइब करना, video को लाइक करना, शेयर करना मत भूलिए प्लीज़।